नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका एक बार फिर से स्वागत है BYJU'S exam prep IAS Hindi के यूट्यूब चैनल पर। आज है 8 सितंबर 2022। आज हम लोग देखेंगे कि हमारे द हिंदू के विश्लेषण में कौन-कौन से आर्टिकल्स हमारी परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हैं। सत्र को शुरू करने से पहले एक महत्वपूर्ण सूचना, जैसा कि आपको पता है BYJU'S exam prep IAS की तरफ से आपके लिए साप्ताहिक समसामयिकी का एक सत्र आयोजित करा जाता है। तो कल यानी कि 9 सितंबर को मिखाइल गोर्बाचेव की विरासत, इसके ऊपर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सत्र आयोजित करा जाएगा। तो आप इस क्लास को देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण सूचना, BYJU'S IAS की तरफ से राष्ट्रीय छात्रवृत्ति परीक्षा एक बार फिर से आप लोगों के लिए आयोजित करी जा रही है। ध्यान से नोट करिएगा, परीक्षा की जो डेट है वो है 11 सितंबर। इस दिन 11 बजे ये परीक्षा होगी। तो यदि आप BYJU'S के साथ जुड़ना चाहते हैं, अपनी UPSC की तैयारी को और धारदार बनाना चाहते हैं, तो इस परीक्षा में जरूर सम्मिलित होइएगा। इस परीक्षा में सम्मिलित होने का सबसे आसान तरीका है, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसके डिस्क्रिप्शन में आपको रजिस्ट्रेशन लिंक मिलेगा, वहां पर जाके अतिशीघ्र आप अपने आप को Register कराइए। रजिस्ट्रेशन कराने की जो लास्ट डेट है वो भी 11 सितंबर सुबह 6 बजे। तो इस डेडलाइन का वेट मत करिएगा, अभी आज ही अपना रजिस्ट्रेशन इस परीक्षा के लिए कराइए और इस परीक्षा को जरूर दीजिएगा। चलिए अब अपने सत्र को आरंभ करते हैं। मैंने कल आपसे दो प्रश्न पूछे थे और बहुत सारे लोगों ने इसके सही जवाब दिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। शिवली, सरिता, विक्रांत, इशरत, सृष्टि रॉय, सोहाराम यादव, पूजा, आंचल, गौरव, प्रियांशी, तो सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। अब देखिए, पहला आर्टिकल आपको प्रश्न संख्या 7 पर मिलेगा, जिसको हम लोग सामान्य अध्ययन के तृतीय प्रश्न पत्र से कनेक्ट कर सकते हैं, जिसका संबंध अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में और भारत की सुरक्षा दोनों ही सामान्य अध्ययन के तृतीय प्रश्न पत्र में कवर हो जाएंगे। ये मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल आया है आज की डेट में, द हिंदू का सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल यही है। यहां पर जो ऑथर हैं वो एक भविष्य की बात करते हैं, एक ऐसे भविष्य की जहां पर जिस तरीके से अभी आप सुनते हैं कि मिलिट्री एक्सरसाइज होती है, इंदिरा होती है, गरुड़ होती है, वरुण होती है, तो इस टाइप की जो एक्सरसाइज होती है तो ये होती है थल सेना में, वायु सेना में, नौ सेना में। यहां पर राइटर बताने की कोशिश करते हैं अब कैसी एक्सरसाइज होनी चाहिए, अब स्पेस एक्सरसाइज होनी चाहिए, यानी कि अंतरिक्ष में जो अभ्यास है, और ये अभ्यास किस चीज का, सैन्य अभ्यास, यानी कि अंतरिक्ष की सेना बनानी चाहिए और उसके बीच में अभ्यास होना चाहिए। इसकी रूपरेखा यहां पर बताई गई है। यहां पर राइटर बताने की कोशिश करते हैं कि इसमें इंडिया को पहल करनी चाहिए किसके साथ, संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ। अभी आपको पता है कि नेक्स्ट मंथ अक्टूबर में उत्तराखंड के औली में भारत और अमेरिका के बीच में सैन्य अभ्यास होने जा रहा है। अब इसके ऊपर चाइना ने काफी रोष जताया था कि ये अभ्यास जो है वो चूंकि एलएसी के 90 से 95 किलोमीटर की डिस्टेंस पर ही हो रहा है, तो चाइना यहां पर विरोध कर रहा था कि भाई ये आप ऐसा मत करो, ठीक है।
तो इस वजह से भी ये चर्चा में था। तो यहाँ पर राइटर बताने की कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पर जब हम लोग इतनी सारी सेनाओं के बीच में आपस में अभ्यास करते हैं तो हमको अपना ये वाला आयाम जो है इसको भी अमेरिका के साथ ओपन करना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर राइटर टोटल तीन चीजें बताते हैं कि इससे इंडिया को फायदा क्या होगा। सबसे बड़ी चीज यहाँ पर क्या होता है कि जो हमने क्वाड संस्था बना रखी है, ठीक है, तो इसमें अभी तक भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान, ये चार देश हैं मुख्य रूप से। जब भारत और अमेरिका के बीच में इस तरीके का स्पेस एक्सरसाइज होगी ना, अंतरिक्ष में जाके जब सेनाएँ अभ्यास करेंगी, या अंतरिक्ष में जाना जरूरी नहीं है, अंतरिक्ष में अपने उपग्रहों को सुरक्षित करना या अंतरिक्ष के साइड से यदि कोई देश हम पे हमला करना चाहता है तो उसको विफल करना, ये सारी चीजें जब कोई भी देश करेगा ना तो उसके प्रति दूसरे जो ऐसे देश हैं जिनके पास अंतरिक्ष में इतनी टेक्नोलॉजी है नहीं, वो जरूर आकर्षित होंगे। तो यहाँ पर भारत की तरफ, भारत के अंतरिक्ष प्रोग्राम की तरफ, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी की तरफ जो दूसरे देश हैं वो आकर्षित हो सकते हैं और वो क्वाड को ज्यादा से ज्यादा देश जो हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं। तो एक तो ये पॉइंट यहाँ पर राइटर बता रहे हैं। दूसरा पॉइंट यहाँ पर बता रहे हैं कि इससे क्या होगा, इससे एक बहुत ही स्ट्रांग मैसेज जाएगा। कैसा स्ट्रांग मैसेज, किसको जाना है ये? ये जाना है चाइना को। खासकर अगर भारत और अमेरिका की बात करेंगे तो जाहिर सी बात है सबसे प्राथमिक हित तो अपनी सुरक्षा का आता है, तो यहाँ पर चाइना को भी एक बहुत स्ट्रांग मैसेज जाएगा। तीसरा यहाँ पर राइटर बताते हैं कि यहाँ पर क्या है, इंडिया की जो रणनीतिक साझेदारी है, जो हमारी डिफेंस एग्रीमेंट होते हैं दूसरे देशों के साथ या अमेरिका के साथ, वो और ज्यादा मजबूत होंगे। यार जाहिर सी बात है, एक लॉजिक सोचो कि जब इंडिया ने अभी इसरो की अगर बात कर लो तो इसरो कितना सफल एक स्पेस एजेंसी है पूरे वर्ल्ड में, तो दूसरे देश, यहाँ तक कि यूरोपियन देश, फ्रांस हो गया, जर्मनी हो गया, इटली हो गया, इसराइल हो गया, ये सारे देश हमसे अपना यान प्रक्षेपित कराते हैं। तो अगर ये तो इस चीज में तो हमने अपनी मार्केट ऑलरेडी बना ली है, अब अगर सोचो कि डिफेंस और वो भी स्पेस के केस में, अंतरिक्ष सैन्य के केस में अगर हम लोग ऐसी कोई अभ्यास आयोजित कराते हैं या खुद करते हैं, तो यहाँ पर भी दूसरे देश जो हैं, यहाँ पर भी इंडिया का मार्केट की तरफ तलाश करेंगे, इंडिया का मार्केट अच्छा हो सकता है। तो आर्थिक गतिविधि की बात करें तो उसमें भी हमको प्रॉफिट हो सकता है, ठीक है। तो ये तीन लाभ जो हैं वो इंडिया को यहाँ पर हो सकते हैं। अब यहाँ पर राइटर इन लाभों के साथ साथ ये बताते हैं, कुछ यहाँ पर टेक्निकल टर्म्स आए थे तो इनको भी मैंने कवर कर दिया, ये आपकी प्रारंभिक परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो जाएँगे। इन्हीं पॉइंट्स को आप मेंस में भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। देखिए दोनों परीक्षाओं में ना आप सोचते होंगे मैं हमेशा बोलता हूं ये प्री में भी है, मेंस में भी है, तो ये फैक्ट है कि दोनों परीक्षाएँ ना एक दूसरे से अंतर में केवल है प्रकृति में, है ना। वो आपकी बहुविकल्पी होती है, ये आपकी इसमें आपको व्याख्यात्मक उत्तर लिखना होता है। तो अगर आप कोई चीज की व्याख्या करते हैं उसमें अगर तथ्यों को सम्मिलित करेंगे ना तो आपका आंसर और भी अच्छा हो जाएगा।
तो देखिए, सबसे पहली बात हो रही है रक्षा प्रौद्योगिकी एवं व्यापार पहल की, defence technology and trade initiative, ठीक है। ये भारत और अमेरिका के बीच में स्टार्ट हुआ था। अब जाहिर सी बात है, यहां पर नाम से ही आपको समझ में आ जाएगा ये कैसी पहल है। पहल का मतलब होता है कि हम अपनी तरफ से कुछ स्टार्ट कर रहे हैं। तो दो देश आते हैं, कौन-कौन से, इंडिया और यूएसए। ये एक पहल स्टार्ट करते हैं कि भाई हम लोग रक्षा प्रौद्योगिकी का साझेदारी करेंगे और प्लस इसी से जो बनने वाले उपकरण होंगे या हथियार होंगे उनका व्यापार भी आपस में करेंगे, ठीक है। तो यहां पर अब आप बोलोगे कि स्पेस से यहां क्या लेना देना है, तो यहां पर यह भी बात करी गई थी कि जो स्पेस प्रौद्योगिकी है इससे संबंधित कोई भी तकनीक होगी या कुछ भी वेपन होगा तो वो भी साझेदारी आपस में करी जाएगी इस पहल के अंडर में, ठीक है। इस वजह से इस पॉइंट को राइटर ने यहां पर मेंशन करा है। दूसरा डीएसआरओ मोस्ट इंपॉर्टेंट, अब ये भारत के परिप्रेक्ष्य से इंपॉर्टेंट हो जाएगा, रक्षा अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, डिफेंस स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। देखिए डीएसआरओ क्या है, ये भारत ने इसको क्यों बनाया था, दो चीजें याद रखिएगा, एक है डीएसए और एक है डीएसआरओ, दोनों ही भारत के पास भारत ने अपने बना रखे हैं। ये बेसिकली संस्थाएं काम क्या करती हैं, जैसा कि नाम से ही आपको पता है रक्षा अंतरिक्ष की बात हो रही है, यानी कि ये लोग इस चीज में अनुसंधान करेंगे कि कैसे हमारे जो उपग्रह होते हैं, ठीक है, वो कैसे सुरक्षित हो सकता है, ठीक है। तो इन चीजों पर अध्ययन करना, इन चीजों पर शोध करना और ऐसे हथियारों को बनाना। अब जैसे आपने सुना होगा मिशन शक्ति का नाम, ठीक है, तो मिशन शक्ति में हमने क्या करा था, एंटी सैटेलाइट बनाया है, यानी कि हम किसी भी सैटेलाइट को मिसाइल के द्वारा उसको नष्ट कर सकते हैं। तो ये सारे जो इनकी थ्योरी, इनके कॉन्सेप्ट, ऐसे वेपन्स को बनाना, इस पे शोध करना, ये सब के लिए बनाया क्या गया है, डीएसआरओ बनाया गया है। डीएसए किस लिए बनाया गया? अब ये काम करता है, ये तीनों सेनाओं की अगर बात कर लें, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, इन तीनों सेनाओं को संयुक्त रूप से इस्तेमाल करेगा भारत की जो रक्षा है, कहां पर, डिफेंस के क्षेत्र में। अंतरिक्ष से रक्षा कैसे हो सकती है, तो उन तीनों सेनाओं का इस्तेमाल करना वो डीएसए का काम है। अब डीएसआरओ जो है वही हेल्प किसकी करता है, डीएसए की। यही तो हथियार देगा, यही तो नई नई तकनीक देगा, अब उसको यूज कैसे करना है वो काम डीएसए का होगा। तो ये दोनों चीजें समझने की कोशिश करिएगा। अब जैसा मैंने आपको बताया एंटी सैटेलाइट, ये क्या है, ये एक टाइप की मिसाइल होती है जो ये दुश्मन के उपग्रह को नष्ट करेगी, प्लस अपने उपग्रह की रक्षा भी करेगी, तो उसको बोलते हैं एंटी सैटेलाइट। मगर इस आर्टिकल में ना लिखा हुआ है co orbital anti satellite. Co orbital anti satellite का मतलब क्या होता है, मैं आपको बताता हूं। इसका मतलब है कि मान लीजिए क्या होता है, जैसे मान लीजिए ये पृथ्वी है, ठीक है, ये कोई सैटेलाइट है, ये किसी दुश्मन का सैटेलाइट है, ठीक है, एक्स देश का सैटेलाइट है। अब जो वाई देश है वो ये चाहता है कि इस सैटेलाइट को नष्ट कर दिया जाए, तो वो क्या करेगा, वाई देश अपना एक छोटा सैटेलाइट लॉन्च कर देगा। फॉर एग्जांपल कि इसका नाम था मान लीजिए वाई वन। अब ये सैटेलाइट से क्या करेगा, इस सैटेलाइट पे टकरा देगा इसको नष्ट करने के लिए, तो इसको बोलते हैं को ऑर्बिटल एंटी सैटेलाइट, ठीक है। तो कोई भी एक छोटा सा सैटेलाइट लॉन्च करा जाएगा उसी ऑर्बिट में, उसी कक्षा में जहां पर यह बड़ा सैटेलाइट घूम रहा होगा दुश्मन देश का, और इसको इससे टकरा दिया जाएगा। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। अब जैसे अंतरिक्ष अभ्यास की बात हो रही है, सैन्य अभ्यास की, तो आपको पता होना चाहिए इसका नाम भी पूछा सकता है एस्टर एक्स। तो एस्टर एक्स जो था वो किसका था? फ्रांस द्वारा आयोजित करा गया था, इनका पहला सैन्य अभ्यास था। तो इसमें फ्रांस के साथ साथ अमेरिका और जो जर्मनी थे ये भी इसमें इन्होंने पार्टिसिपेट करा था। अब जब अंतरिक्ष इस तरीके की सैन्य अभ्यास की बात चल रही है तो आप बोलेंगे क्या इंडिया ने ऐसा अभ्यास नहीं करा? बिल्कुल करा है। 2019 में, है ना, इंड स्पेस एक्स के नाम से अभ्यास था, और 2019 में ही मिशन शक्ति जो था वो भी सक्सेसफुल इंडिया ने कंडक्ट कराया था। तो दोनों चीजें याद रखिएगा। यहां पर एक वर्ड यूज होता है निर्देशित ऊर्जा हथियार, डायरेक्टेड एनर्जी वेपन्स। इसका क्या मतलब है? देखिए, इसका मतलब यह होता है कि मान लीजिए किसी भी ऑब्जेक्ट को हमें नष्ट करना है, ठीक है। अब यहां पर कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, उसको हमें नष्ट करना है, तो हम कैसे उसको नष्ट करेंगे? मेरे पास तरीका है, या तो हम यहां से एक मिसाइल फायर कर दें और मिसाइल इसको जाके नष्ट कर दे। अब क्या होता है, अब ये सब तकनीक पुरानी हो चुकी है, क्यों? अब आ गए एस फोर हंड्रेड टाइप के जो वायु रक्षा प्रणालियां होती हैं, तो हो सकता है कि हमने यहां पर मिसाइल मारी, जो एस फोर हंड्रेड है वो इस मिसाइल को यहीं पर वायुमंडल में ही नष्ट कर दे, ठीक है। तो इन सब चीजों से बचने के लिए अब नई नई टेक्नोलॉजी आ रही। तो निर्देशित ऊर्जा हथियार का मतलब होता है कि यहां पर जो ऑब्जेक्ट है जिसे हमें नष्ट करना है, तो हम क्या करेंगे, हम इतनी ऊर्जा उत्पन्न करेंगे। बड़े ध्यान से सुनिएगा, इतनी ऊर्जा, इसमें नाम ही है ऊर्जा हथियार, इतनी ऊर्जा उत्पन्न कर देंगे, इतनी एनर्जी उत्पन्न कर देंगे इसके आसपास कि ये ऐसे ही नष्ट हो जाएगा। अब वो एनर्जी हो सकती है लेजर के द्वारा, ठीक है, वो एनर्जी हो सकती है जो साउंड बीम होती है, ठीक है, ध्वनि की जो ऊर्जा होती है उसका भी इस्तेमाल हम कर सकते हैं। तो उससे हम लोग इस ऑब्जेक्ट पे अटैक कर देंगे तो हमें मिसाइल का भी उपयोग यहां पर नहीं करना पड़ेगा। अब देखिए, इसके बाद ना यहां पर राइटर ये बताते हैं इस आर्टिकल में कि ये जो सब बातें हो रही हैं ये इसीलिए हो रही हैं कि पहली चीज तो हमारे पास सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो क्या है, वो है चाइना। अब आपको पता है ये सब तो जो सारी चीजें इंडिया बना रहा है, यूएसए बना रहा है, तो क्या चाइना इसमें पीछे है? बिल्कुल नहीं। चाइना का यहां पर एक ऑब्जेक्ट है कि दो हज़ार उनचास तक इनको क्या करना है, अपनी जो पूरी मिलिट्री है ये क्या कर रहे हैं, ये पूरी तरीके से उसको मॉडर्नाइज कर रहे हैं, आधुनिकीकरण कर रहे हैं उसका। इसके लिए वो बहुत ज्यादा पैसा खर्च कर रहे हैं। पैसा खर्च करने के साथ साथ रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो होता है, शोध कार्य, ये भी बहुत तीव्र गति से यहां पर हो रहा है। अब चूंकि राइटर ये बताते हैं अभी तक कोई भी स्पेस ट्रीटी या स्पेस संधि जो होती है, कोई भी ऐसी संधि नहीं बनाई गई है। जब किसी चीज पे कोई संधि बनाई जाती है, जैसे मान लीजिए परमाणु अप्रसार संधि है, तो अब उस संधि बनाने के बाद यदि कोई परमाणु बम का या फिर इस तरीके का कोई प्रयोग करता है या आविष्कार करता है तो फिर उसके ऊपर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। परंतु अभी कोई स्पेस ट्रीटी है नहीं, तो आने वाले समय में निश्चित रूप से इसके ऊपर संधियां होनी है, इसके ऊपर कुछ ना कुछ संयुक्त राष्ट्र की बात कर लें या और किसी ऑर्गेनाइजेशन की बात कर लें, तो वो इस पे नियम और कानून बनाए जाएंगे। तो उसके पहले यहां पर इंडिया के पास एक अच्छा मौका है कि स्पेस डिफेंस के मामले में अपनी जो पहुंच है उसको जितना अच्छा कर सकता है, अपनी जो शोध है, जो अनुसंधान है, उसको जितना मजबूत करा जा सकता है उतना मजबूत करना चाहिए, ताकि भविष्य में यदि चाइना जो है वो हम पे इस आयाम से भी अगर कुछ अटैक करना चाहे तो भारत के पास पर्याप्त ऐसे संसाधन हो जिससे वो अपने आप की सुरक्षा कर सके। ठीक है, तो ये चीजें यहां पर राइटर बताते हैं। चलिए अगला आर्टिकल डिस्कस करते हैं, वो आपको प्रश्न संख्या 10 पे मिलेगा, जिसका संबंध द्वितीय प्रश्न पत्र में आप देख सकते हैं। अब यहां पर हम लोग शिक्षा, स्वास्थ्य, ये दोनों चीजें कवर करते हैं। तो ये वाला जो आर्टिकल है ये बेसिकली शिक्षा से रिलेटेड है। देखिए सामने सामने लिखा हुआ है कि पीएम श्री स्कीम, मैं ऐसे ही बता देता हूं कि ये प्रीलिम्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ठीक है, तो यहां पर जो पीएम श्री स्कीम है वो कैबिनेट ने इसको अप्रूवल दे दिया है। अब यहां पर जो एसएचआरआई लिखा हुआ है ना, तो इसका फुल फॉर्म होता है, क्या फुल फॉर्म होता है? एस से मतलब हो गया स्कूल फॉर राइजिंग इंडिया। ठीक है, इस चीज को ध्यान रखिएगा, स्कूल फॉर राइजिंग इंडिया। अब इस स्कीम के तहत किया क्या जाना है, केवल मेन पॉइंट समझिए। ठीक है, इस स्कीम में किया यह जाना है कि गवर्नमेंट ने डिसाइड करा है 14,500 जो स्कूल हैं, अब ये स्कूल नए नहीं बनाए जाएंगे, बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये स्कूल पहले से ही बने हुए हैं, या तो कोई सरकारी स्कूल हो सकता है, सरकारी में भी दो सरकारें हैं, यानी कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट का भी हो सकता है, वो राज्य सरकार का भी हो सकता है। इसके अलावा वो ऐसे स्कूल भी हो सकते हैं जो किसी स्थानीय बोर्ड के द्वारा चलाए जाते हों, जैसे नगर पालिका के हो गए, म्युनिसिपैलिटी के हो गए। तो ये सब जो विद्यालय होते हैं, तो ये इतने विभिन्न प्रकार के विद्यालयों में से 14,500 विद्यालयों को चुनना है और इसको पीएम श्री स्कीम के तहत इसका मॉडर्नाइजेशन करना है, यानी कि इसको आधुनिकीकरण करना है। ठीक है, अब ये चुने कैसे जाएंगे? ये चुने ऐसे जाएंगे कि हमको पता होगा कि जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में आई थी, ठीक है, तो इस एजुकेशन पॉलिसी के तहत स्कूल ऐसे हैं जो इनका पूरा पूरा जो इसमें जो प्रावधान लिखे हैं इसको अच्छे से फॉलो करते हैं, उन्हीं का सिलेक्शन यहां पर चयन जो है वो सरकार करेगी और उनको पीएम श्री स्कीम के तहत और भी ज्यादा सुविधाओं से लैस किया जाएगा। मेन मोटिव ये है कि भाई जो स्कूल की शिक्षा होती है, जहां जो सबसे बेसिक शिक्षा है, जो एबीसीडी वाली शिक्षा है, ठीक है, उसको हम कितने अच्छे तरीके से सुदृढ़ कर सकते हैं। चूंकि ये कहावत है कि अगर नींव मजबूत होगी तो जो बिल्डिंग है वो बहुत सॉलिड खड़ी होगी। तो अगर हम इस पे ही काम कर दें, वही बॉटम अप्रोच पे, बेसिक चीजों पे, फंडामेंटल्स पे अगर हमने काम कर दिया और ये काम अच्छा कर दिया, तो जाहिर सी बात है अब जो भविष्य आगे आने वाला उस बच्चे का तैयार होगा वो बहुत ही अच्छा होने वाला है। ठीक है, तो अब यहां पर चूंकि शिक्षक दिवस कब था, पाँच सितंबर को। तो इसी दिन इस स्कीम को प्रधानमंत्री के द्वारा क्या करा गया था, लॉन्च करा गया था, ठीक है। अब देखो मुख्य बातें क्या हैं इस स्कीम की जो प्रारंभिक परीक्षा में हमसे पूछी जा सकती हैं। तो पहली चीज तो आपको यह पता होना चाहिए ये कैसी स्कीम है। ये एक सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है जिसको बोलते हैं केंद्र प्रायोजित योजना है। सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम, एक बार अगर आपने प्रीवियस ईयर के पेपर देखे होंगे तो आपको पता होना चाहिए, एक बार केवल प्रीलिम्स में यही प्रश्न पूछ दिया था UPSC ने कि सीएसएस होता क्या है, ठीक है। तो जिसमें भी बोला जाता है कि केंद्र प्रायोजित यानी कि सेंटर के द्वारा स्पॉन्सर्ड स्कीम होती है, तो उसमें दोनों, दोनों का मतलब है सेंटर और स्टेट, दोनों की भागीदारी से जो पैसा होता है वो खर्च होता है। अकेले सेंटर पैसा नहीं खर्च करता, स्टेट को भी पैसे वहां पर देने पड़ते हैं। स्टेट की बात कर लें या यूनियन टेरिटरी यानी केंद्र शासित प्रदेशों की बात कर लें, तो इस स्कीम में साठ और चालीस का रेशियो रहेगा सेंटर और स्टेट के बीच में। यहां पर अगर स्टेट की जगह यूटी आ जाएगा तो ये रेशियो नब्बे और दस का हो जाएगा, यानी कि नब्बे परसेंट पैसा सेंटर गवर्नमेंट देगी और दस परसेंट पैसा वो केंद्र शासित प्रदेश से लिया जाएगा। तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज तो प्रारंभिक परीक्षा की दृष्टि से यही है कि ये एक केंद्र प्रायोजित योजना है। दूसरा, अब देखिए यहां पर जिनका चयन इन चौदह हजार पांच सौ स्कूलों में हो जाएगा ना, तो उनके साथ केंद्र सरकार या राज्य सरकारें इस योजना के अंतर्गत करेंगी क्या? तो जाहिर सी बात है कोई भी स्कूल होते हैं तो उसमें पहले से ही उनकी प्रयोगशालाएं होती हैं, ठीक है, उनके पास अपने ग्राउंड होते हैं स्पोर्ट्स खेलने के। तो अब जो उनकी प्रयोगशालाएं हैं उनको और अधिक अत्याधुनिक उपकरण से लैस करा जाएगा, चाहे वो कंप्यूटर की प्रयोगशाला हो, चाहे वो रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान। तो यहां पर बहुत अच्छे मॉडर्न इक्विपमेंट्स, मॉडर्न उपकरण लगाए जाएंगे, ठीक है। यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर पे अगर बात कर ली जाए तो यहां पर सरकार का बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट होगा। यहां पर स्मार्ट क्लासेस जो है इनकी सुविधाओं से युक्त करा जाएगा। इनके जो ग्राउंड्स हैं, तो स्पोर्ट्स की जो फैसिलिटी है, ठीक है, स्पोर्ट्स फैसिलिटी पे सरकार बहुत अच्छा काम करेगी यहां पर। दूसरा यहां पर बात करी जा रही है इन सारे स्कूलों को ना, जो ये चौदह हजार पांच सौ स्कूल हैं, तो ये तो हम मॉडर्नाइजेशन इनका कर ही रहे हैं, इसके साथ ही साथ यहां पर इसको एक ग्रीन स्कूलों की बात करी जा रही है, यानी कि हरित स्कूल की। हरित स्कूल का मतलब क्या है? हरित स्कूल का मतलब है कि यहां पर जो भी गार्बेज होगा ना, जो भी अपशिष्ट होगा, उसका पुनर्चक्रण करके वहां पर हो सकता है कि कुछ ऐसा प्लांट लगा दिया जाए कि उसका ही रिसाइकिल करके और उससे ऊर्जा उत्पन्न करी जाए। उसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, स्कूल को की बनावट ऐसे होगी कि वहां पर सोलर पैनल उसमें लगाए जाएंगे जो सौर ऊर्जा को कन्वर्ट करेंगे विद्युत ऊर्जा में। उसकी बनावट ऐसी बनाई जाएगी कि स्कूल के कमरे जो होंगे वो हवादार होंगे, ताकि दिन में जो है वो रोशनी अच्छी आ सके, जो लाइट की बचत है वो हो सके, ठीक है। तो इस टाइप से ऊर्जा कुशल बुनियादी ढांचे का निर्माण करा जाएगा। जो बच्चों का पाठ्यक्रम है उनके दैनिक जीवन में उनको बताया जाएगा कि पर्यावरण का क्या महत्व होता है, जो पर्यावरण के लिए, संरक्षण के लिए हम जो लोग दैनिक जीवन में हम लोग क्या-क्या कार्य कर सकते हैं जिससे आगे आने वाले पर्यावरण को हम लोग सुरक्षित कर सकें, तो ये सारी चीजों पर भी इस पीएम श्री स्कीम पे काम होगा। अब मान लीजिए एक बार किसी स्कूल एक्स है, उसका चयन इस 14,500 स्कूल में हो जाता है, ठीक है। अब एक उदाहरण के तौर पर बताता हूं, ये मान लीजिए कोई एक जिला है, ठीक है। अब यहां पर एक्स का चयन हो गया, अब जो यहां पर A B C D school थे इनका चयन मान लीजिए नहीं हो पाया, इसको मैंने बड़ा इसीलिए बना दिया है। तो अब एक्स क्या करेगा ना, अब एक्स यहां पर मेंटरिंग कर सकता है। मेंटरिंग का मतलब है कि वो ए को, बी को, सी को, डी को, इन चारों जो विद्यालय हैं इनको गाइड कर सकता है, इनको बता सकता है कि आप अपने विद्यालय में क्या अच्छा काम कर सकते हैं जिससे कि आपका भी चयन किसमें हो जाएगा, 14,500 में हो जाएगा। या फिर जो एक्स के साथ, एक्स के साथ जो सरकार इस स्कीम के तहत करेगी तो उसकी भी एक indirectly help A B C D को मिल सकती है। ये इनका भी मार्गदर्शन कर सकता है कि कैसे ये सारी चीजें जो पर्यावरण से संबंधित हैं या किस तरीके से जो क्लासरूम है, लाइब्रेरी है, तो इनको और अच्छा ये लोग कैसे कर सकते हैं अपने एंड पे। अब देखिए अगला आर्टिकल आपको प्रश्न संख्या 7 पे मिलेगा जिसका संबंध सेकंड पेपर से है। सेकंड पेपर में हम लोग क्या चीजें पढ़ेंगे, यहां पर ये जो आर्टिकल है इसका संबंध है उद्योगों से और गैर सरकारी संगठन, यानी कि साफ-साफ इसकी हेडिंग में ही लिखा हुआ है एनजीओ, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। देखिए यहां पर दो चीजें यूज करी जा रही हैं, एक है आपका सीएसआर और दूसरा है आपका एनजीओ, ठीक है। देखिए लिखा क्या हुआ है, the evolving role of CSR in funding NGO, यानी कि सीएसआर का एक नया कोई रोल होगा एनजीओ की फंडिंग में। अब वो क्या रोल होगा वो जानते हैं यहां पर। तो दोनों घटकों के बारे में अगर हमको समझ में आ गया, पहले तो हम इन दोनों के बारे में चर्चा कर लेंगे, फिर इन दोनों को मिला के परस्पर इस पूरी हेडिंग के बारे में चर्चा कर लेंगे। तो यहां पर कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है, सीएसआर जिसको बोलते हैं, वो क्या होती है। देखिए कोई कंपनी एक्स है, ठीक है, तो ये क्या करती है, ये अपना प्रोडक्ट, कोई भी प्रोडक्ट बनाती है, मान लीजिए बिस्किट बनाने वाली कंपनी है, ठीक है। अब ऐसा बोला जाता है कि एक्स को अपना जो भी इनका प्रॉफिट होता है ना, उसका 2%, ये 2% अपने प्रॉफिट का निकालेंगे और सीएसआर, इसका फुल फॉर्म होता है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, कॉर्पोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व। इनका ये उत्तरदायित्व है, इस एक्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि ये क्या करेगा, ये कुछ मुद्दों पर, सामाजिक मुद्दों की बात कर ली जाए तो उन पे इन्वेस्ट करेगा, उनमें अपना पैसा ये 2% अपने प्रॉफिट का खर्च करेगा। अब कौन-कौन से मुद्दे हो सकते हैं, जैसे कि बात कर ली जाती है भुखमरी का, निर्धनता का, एचआईवी एड्स हो गई या अन्य बीमारियों के उन्मूलन की बात हो रही है, ठीक है। जब भी कोई ऐसी आपदा आती है तो प्रधानमंत्री राहत कोष जो होता है उसमें भी ये दान दे सकते हैं, या फिर अनुसूचित जाति, जनजाति, महिला, अल्पसंख्यक या ऐसे कोई भी जो पिछड़े वर्ग होते हैं इनकी भलाई के लिए काम करा जा सकता है, ठीक है। शिक्षा में काम करा जा सकता है, अपना 2% का कुछ पैसा ये लोग एजुकेशन में इन्वेस्ट कर सकते हैं, जेंडर इक्वालिटी में इन्वेस्ट कर सकते हैं, किस तरीके से महिलाओं को सशक्त करा जा सकता है उसमें ये लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं, कैसे पर्यावरण का संतुलन बनाए रखा जा सकता है। मान लीजिए कहीं पर कोई कोयले का प्लांट लगाया, अब उससे बहुत ज्यादा सी ओ टू रिलीज होती है, तो यहाँ पर मान लीजिए वन लगाने हैं, पेड़ लगाने हैं, ठीक है, तो मियावाकी पद्धति से मान लीजिए पेड़ लगाने हैं, तो उसमें जितना इन्वेस्ट होना है तो ये लोग वो भी कर सकते हैं। कहीं पर पवन ऊर्जा चक्कियों का प्लांट लगाना है तो ये भी लगा सकते हैं, सोलर पैनल लगाने हैं तो वो भी लगा सकते हैं। तो इतने सारे, अब ये सारे पॉइंट्स देख के आपको समझ में आ गया होगा ये कैसे पॉइंट्स हैं, ये सारे जो सामाजिक मुद्दे हैं, ठीक है, या पर्यावरणीय मुद्दे हैं, तो इन सब मुद्दों पर अपने जो प्रॉफिट होता है उसका दो परसेंट कंपनी को देना होता है, ये बताया जाता है, ये होता है सीएसआर। अब ऐसा नहीं है कि हर कंपनी अपना दो परसेंट देगी, तो उसके भी कुछ क्राइटेरिया होते हैं कि जैसे जिनका वार्षिक कारोबार कितना होता है, हजार करोड़ रुपए का होता है, ठीक है, या उससे अधिक का होता है, तो उनको अपना दो परसेंट देना होता है, या फिर जिनकी कुल संपत्ति पांच सौ करोड़ रुपए होती है या उससे अधिक होती है, तो उनको अपना प्रॉफिट का दो परसेंट देना होता है। अब ये जो प्रॉफिट होता है ना, इसको भी निकाला कैसे जाता है कि जो लास्ट तीन ईयर है, मान लीजिए अब ये चल रहा है दो हज़ार बाईस, तो यहां पे ले लिया जाएगा कि दो हज़ार उन्नीस से लेकर बाईस तक का जो प्रॉफिट हुआ है, ठीक है, उस प्रॉफिट का दो परसेंट इनको इस इन सारी सामाजिक और पर्यावरणीय मुद्दों पर खर्च करना होता है, ठीक है। अब देखिए क्या होता है कि जो ये सारी चीजों पर ये लोग खर्च करते हैं तो ये कैसे खर्च करते हैं, तो इनके लिए यहां पर बनाए जाते हैं एनजीओ, जिनको बोलते हैं नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन। तो अब ये जो कंपनियां हैं, जैसे मैंने एक्स का उदाहरण लिया था, एक्स जो बिस्किट बनाने वाली कंपनी है, ये अपना दो परसेंट, मान लीजिए दो परसेंट आ जाता है कि एक लाख रुपए है, ठीक है। अब ये एक लाख रुपए, इसके पास क्या तरीका है कि एक तो या तो क्या कर दे, ये स्वयं कोई ऐसा संस्थान खोल दे, मान लीजिए इसने एक विकलांगों का संस्थान खोल दिया, ठीक है, अब विकलांगों को यहां पर आश्रय दे रहा है, तो ये तो डायरेक्ट भी कर सकता है, या फिर ये क्या कर सकता है, ये प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष में इस तरीके के जो संगठन होते हैं, इस तरीके के जो कोष होते हैं, तो वहां पर अपना पैसा दे सकता है। या एक तीसरा तरीका होता है कि ये लोग क्या करें, किसी एनजीओ को फंडिंग करें, ठीक है। अब मान लीजिए ये एनजीओ है, ये नेत्रहीनों के लिए काम करता है, या जो वृद्ध होते हैं, ओल्ड एज वाले लोग होते हैं, उनके लिए काम करता है, या जो अनाथ बच्चे होते हैं उनके लिए काम करता है, तो इन एनजीओ में भी ये लोग फंडिंग कर सकते हैं। यहां पर जो आर्टिकल निकला है वो इसी तीसरे केस के लिए निकला है। यहां पर राइटर ये कहते हैं कि देखिए नियम क्या कहता है, नियम ये कहता है कि ये जो एक्स है, एक्स जो कंपनी है, वो किसी एनजीओ को जब फंड करती है ना, तो मान लीजिए एक उदाहरण के तौर पे ये सौ रुपए इस एनजीओ को देती है, तो इस सौ रुपए में से केवल पांच प्रतिशत, केवल पांच प्रतिशत पैसा ऐसा है जो ये एनजीओ अपने प्रशासनिक कार्यों में खर्च कर सकता है। अब देखिए जाहिर सी बात है, कोई भी एनजीओ है, मान लीजिए अनाथ बच्चों के लिए भलाई के लिए काम करता है वो, ठीक है, तो अब यहां पर इसको क्या करना पड़ेगा, कई सारे कर्मचारी रखने पड़ेंगे, बहुत सारा खर्चा आता है। परंतु नियम ये कहता है कि जो ये सौ रुपए इस एक्स कंपनी ने दिए हैं, इसका आप केवल पांच परसेंट अपने प्रशासनिक कार्यों में खर्च करिए। प्रशासनिक कार्यों का मतलब हो गया कि लोगों को वेतन देने की बात आ गई, या अपने के यहां जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है, अपना खर्चा इसका एनजीओ का, उसमें केवल पांच परसेंट कर सकता है, ठीक है।
बट बट यहाँ पर यह कहा गया कि इस पांच परसेंट में ना, यानी कि सौ रुपए में केवल पांच रुपए में इतनी सारी चीजें एनजीओ कर नहीं पाते हैं, उनके लिए यह पैसा सफिशियंट है नहीं। इनका एक आकलन निकाला गया, वो निकाला गया कि पांच परसेंट से पचपन परसेंट तक इतना खर्चा आ जाता है इस एनजीओ को केवल अपना प्रशासन को मेंटेन करने में। अब कंपनी का तो रूल है कि वो पांच परसेंट ही खर्चा कर सकता है इस सौ रुपए में, तो ये एक्स से बोलते हैं कि भाई इतना पैसा हमें और चाहिए, और बहुत सारा उधार जो है वो एक्स के ऊपर आता है, जबकि एक्स जो है वो अपना दो परसेंट के हिसाब से पैसा दे चुका है। तो यहां पर राइटर कहना चाहते हैं कि अब जो ये नियम है ना उसमें बदलाव होने चाहिए, यानी कि सीएसआर का जो नियम होता है एनजीओ को पैसा देने का, इसमें बदलाव की बहुत ज्यादा आवश्यकता यहां पर है। तो ये था इस पूरे आर्टिकल का सार। अब देखिए गैर सरकारी संगठन क्या होते हैं वो भी जान लीजिए कि यहां पर जैसे लोगों के दुख दर्द की बात होती है, अब ये भी किसी सामाजिक मुद्दे को लेके ही अपना काम करते हैं, ठीक है। निर्धनों की बात कर लें, पर्यावरण की रक्षा करने की बात कर लें, अब मान लीजिए नर्मदा बचाओ आंदोलन है तो उसके अगेंस्ट में भी कोई एनजीओ है वो अपने आप को अपना निर्माण कर सकता है। अब ये जो निर्माण करते हैं ना, ये जान लीजिए कि सरकार, ये इनका मौलिक अधिकार है, क्योंकि आर्टिकल 19 जब आप पढ़ते हो तो आर्टिकल 19 में है ना कि हमें कोई भी संगठन बनाने का अधिकार है, है ना, right to form an association. तो यहां पर यह अधिकार कोई इनसे नहीं छीन सकता, कोई भी व्यक्ति है, मान लीजिए मैं हूं, मैं अगर कोई एनजीओ बनाना चाहता हूं तो ये मेरा अधिकार है। यहां पर आपको यह जानना होगा कि एफसीआरए जो एक्ट होता है, जिसको फॉरेन करेंसी रेगुलेशन एक्ट कहते हैं, तो यदि इस एनजीओ को, जैसे एक्स कंपनी इसको पैसा दे रही थी, इसको फंडिंग दे रही थी एक अच्छे काम के लिए, अब मान लीजिए वही एक्स कंपनी जो है वो अमेरिका में है या फिर वो यूके में है, वो अगर इस एनजीओ को पैसा देती है तो उसको रेगुलेट, ये एनजीओ फिर रेगुलेशन में आ जाता है, जिसका नाम है विदेशी मुद्रा विनियमन अधिनियम, ठीक है, फॉरेन करेंसी रेगुलेशन एक्ट। इसके बारे में कई बार हम लोग ईडी में भी चर्चा कर चुके हैं, ठीक है, तो इसको जरूर पढ़ने की कोशिश करिएगा अगर आप भूल गए हैं तो। अगला आर्टिकल आपको प्रश्न संख्या आठ पर मिलेगा, जिसका संबंध सेकंड और थर्ड पेपर दोनों से है, जहां पर हम लोग सरकारी नीतियों के बारे में चर्चा करते हैं। अब देखिए ये आर्टिकल जो है ना, ये अभी हमको इसमें पढ़ना, इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, इसमें इंपॉर्टेंट है विधिक माप विज्ञान नियम 2011। यहां पर कुछ संशोधन इसमें बताए गए हैं, ठीक है, क्योंकि अभी इस नियम में संशोधन होना है, तो संशोधन होने के बाद जब नियम आ जाएगा ना, तब उसमें वो हमारे लिए और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। फिलहाल के लिए यहां पर जो अधिनियम में संशोधन होने आई नहीं, 2011 का जो अधिनियम है वो हमारी प्रारंभिक परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब यहां पर जो पैकेज्ड कमोडिटीज हैं, पैकेज्ड कमोडिटीज का मतलब है कि आप ये देख रहे हैं चित्र के हिसाब से समझिए, आप किसी शॉपिंग मॉल में जाते हैं, ठीक है, वहां पर आप कोई भी प्रोडक्ट आप खरीदते हैं, जैसे मान लीजिए एक साबुन आप लेते हैं या फिर कोई हेल्थ ड्रिंक लेते हैं, हॉर्लिक्स वगैरह, बोनवीटा वगैरह, तो वहां पर ये सारे जो प्रोडक्ट होते हैं उन्हीं को पैकेज्ड कमोडिटीज बोल रहे हैं, जो पैकेज्ड होके आ रहे हैं, ठीक है।
तो इनके बारे में कुछ नियम है सरकार ने बना रखे हैं 2011 में, वो क्या नियम है उसको जरा उस पर देख लेते हैं। इसमें साफ-साफ 2011 में लिखा हुआ था कि कोई भी प्रोडक्ट हम खरीदते हैं मार्केट से ना, तो उसमें उस प्रोडक्ट के ऊपर क्या-क्या चीजें लिखी होनी चाहिए। बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत आसान आर्टिकल है मगर उतना ही ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है। जैसे उसमें लिखा होना चाहिए निर्माता का नाम, ये किसने बनाया है। मान लीजिए यहां पर कोई बिस्किट का पैकेट है पार्ले जी के नाम से, ठीक है, तो अब ये पैकेट किस कंपनी ने बनाया है उसका नाम यहां पर होना चाहिए, ठीक है, उसका पूरा एड्रेस होना चाहिए, वो कम वो कौन से देश से बन के आया। जैसे आप देखते होंगे, आप जैसे मोबाइल फोन वगैरह खरीदते होंगे तो उसमें कभी-कभी लिखा रहता है मेड इन चाइना या मेड इन वियतनाम, तो उस देश का नाम होना चाहिए जहां पे वो बना हुआ है, ठीक है। जो ये प्रोडक्ट है उसका नाम होना चाहिए, उसमें क्या-क्या चीजें हैं, अब इस पार्ले जी में कितना आटे का यूज करा गया है, कितनी शुगर का यूज करा गया है, वो सारी चीजें होनी चाहिए। निर्माण का महीने का मतलब है ये कब बना है, मान लीजिए फरवरी 2022 को बना है तो वो होना चाहिए। अधिकतम खुदरा मूल्य एमआरपी होना चाहिए कि दस रुपए का है, इससे ज्यादा पे कोई प्रोडक्ट बेचा नहीं जा सकता। दूसरा, यहां पर उपभोक्ता देखभाल की जानकारी होनी चाहिए। अब मान लीजिए कोई एक प्रोडक्ट है, मोबाइल फोन हो गया या लैपटॉप हो गया, तो उसमें यह भी बताओ कि भाई जो खरीद रहा है उसको वो उसकी देखभाल कैसे करे, कौन सी चीजें जरूरी होती हैं, सूरज की डायरेक्ट रोशनी में नहीं रखना है या ठंडक में रखना है, गर्मी में नहीं रखना है, तो ये सारी चीजें। तो इतनी इंफॉर्मेशन, और मेरे ख्याल से जब मैं ये पॉइंट्स आपको बता रहा हूं तो आप कोई भी प्रोडक्ट मार्केट से खरीद के लाते हैं तो आपने सबने ये सारी इंफॉर्मेशन अपने प्रोडक्ट पर देखी होंगी। तो वो अब आपको ये पता लगेगा, अगर आपने यह अधिनियम पहले नहीं पढ़ा था नियम, तो विधिक माप जो विज्ञान है, ठीक है, इसमें ये सारी चीजें लिखी हुई थी। इसी वजह से मार्केट में जितने प्रोडक्ट आप देखते हैं ना, उसमें ये सारी चीजें जो भी उत्पादन करता है उसको उसकी ये जिम्मेदारी बनती है कि ये सारी इंफॉर्मेशन आपको वो दे उसी प्रोडक्ट के ऊपर, ठीक है। अब देखिए यहां पर इसी नियम में एक रूल टू एच है। ये रूल क्या कहता है कि सभी सूचनाओं को एक साथ सामूहीकृत करा जाना चाहिए। अब देखिए इसका मतलब क्या है। अब मान लीजिए एक हमने साबुन का पैकेट खरीदते हैं, ठीक है, अब उस साबुन में यहां प्रोडक्ट का नाम लिखा हुआ है, यहां पे मैन्युफैक्चर का नाम लिखा हुआ है। अब उसमें कई सारे, अब उस किनारे की तरफ आप देखोगे तो एमआरपी वहां पे लिखा हुआ है, इस तरफ देखोगे तो एक्सपायरी डेट यहां पे लिखी हुई है, पीछे की तरफ आप देखेंगे तो वहां पर मान लीजिए साबुन किस किन चीजों से मिलकर बना हुआ है वहां लिखा हुआ है। तो रूल टू एच कहता है कि इन सारी सूचनाओं को ना एक ही जगह पर आप रखो, ये नहीं होना चाहिए कि इधर उधर सारी जगह अंकित हैं जिससे जो उपभोक्ता है वो इसको देख ही नहीं पा रहा है। रूल नाइन वन जो है वो ये कहता है कि ये जो घोषणाएं आप कर दो, अब मान लीजिए एक जगह भी आपने सारी चीजें लिख दी, सब चीजें आपने लिख दी, बट वो चीजें कई बार क्या होगा कि जो उसके इंग्रेडिएंट्स होंगे, यानी वो किन चीजों से मिलकर बना है, अब उसमें मान लीजिए लिखा है कैल्शियम, सोडियम, अब वो इतना छोटा लिख दिया है कि वो पढ़ने में ही नहीं आ रहा है। कितने परसेंटेज कैल्शियम है, चौदह परसेंट, सोडियम कितने परसेंट है, कोलेस्ट्रॉल कितना है, शुगर कितना है, तो वो सब पढ़ने में नहीं आ रहा है, तो ये भी गलत है। तो वो कौन से रूल नियम में लिखा हुआ है, नियम नौ में। तो जो भी घोषणा होगी वो सुपाठ्य होगी और प्रमुख होनी चाहिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट सूचनाएं लिखित होनी चाहिए और अच्छे से दिखनी चाहिए। तो ये चीजें तो 2011 में नियम में बता दी गई थी, ठीक है। अब दो जो संशोधन यहां पर बताए गए हैं वो भी मैं आपको बता देता हूं, कौन-कौन से संशोधन यहां पर बोले गए हैं कि इसमें संशोधन होना चाहिए। जो उपभोक्ता मामले का विभाग है उसने एक संशोधन यहां पर सुझाए हैं, वो क्या-क्या है? वो ये है कि जो प्रोडक्ट होता है, ठीक है, कोई भी एक उत्पाद आप ले लो, वो कई सारी चीजों से मिलकर बना होता है। तो इसमें क्या होता है, मान लीजिए कोई कॉस्मेटिक का भी उत्पाद है, इसमें उदाहरण के तौर पर लिया गया कोई क्रीम है जो चेहरे पे लगाई जाती है या मान लीजिए बालों में लगाने वाला तेल है, तो उसमें कई सारे कंपोनेंट होंगे, वो कई सारी चीजों से मिलके बना होता है। तो ये जो घटक हैं जिनसे मिलके वो बना है, तो इसमें से दो या इससे अधिक कुछ घटक ऐसे होंगे जो, जो इसके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। अब मान लीजिए कोई प्रोडक्ट है, कोई क्रीम है, अब उस क्रीम में कुछ चीजें आपने ऐसी डाली हुई हैं जिससे उपभोक्ता आकर्षित होते हैं कि अच्छा इसी वजह से आप वो क्रीम खरीदते हो। तो ऐसे जो आपके घटक हैं जो आपके प्रोडक्ट को, जिसकी वजह से आप मार्केटिंग कर रहे हो, उन प्रोडक्ट का नाम उसको स्पष्ट रूप से और उसकी कितनी क्वांटिटी आपने यूज करी है, दो या दो से अधिक प्राइम जो प्रोडक्ट होंगे ना, उनको आपको जरूर यहां पर मेंशन करना होगा, ठीक है। बिना उनके उनको आप उसी लेवल पे मेंशन मत कर दीजिए कि ये जैसे आपने बाकी सारे घटकों को मेंशन करा है, इनको आप अलग से दिखाइए। दूसरा, जो यहां पर आप क्लेम करते हो, ब्रांड क्लेम करता है कि भाई ये वाला हेल्थ ड्रिंक अगर बच्चा पिएगा तो वो उसको पास होने से कोई नहीं रोक सकता, उसकी बुद्धि जो है वो एकदम आइंस्टीन की तरह हो जाएगी। तो ये जो आप क्लेम कर रहे हो ना, अब ये फेक क्लेम नहीं होने चाहिए। जो भी आप कोई प्रोडक्ट आप खरीदने जाते हो मार्केट में ना, तो उसमें कुछ ऊपर लिखा होगा कि मान लीजिए इस प्रोडक्ट, इस ब्रांड के तेल को यूज करने से आपके जो बाल हैं वो गिरना बंद हो जाएंगे। तो ये जो आप क्लेम कर रहे हो कि दो हफ्तों में, तीन हफ्तों में, तो ये क्लेम सही होना चाहिए, फेक नहीं होना चाहिए। तो ये कुछ ऐसे प्रावधान हैं जो सुझाए गए हैं, ठीक है। अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये तब हो जाएगा जब ये एक नया इसमें जो नियम है वो एड ऑन होके आ जाएंगे। तो अभी के लिए आपको ये जानना जरूरी था, इसको आप मुख्य परीक्षा में भी उपयोग में ला सकते हैं। अगला जो न्यूज है वो आपको प्रश्न संख्या छह पे मिलेगी, ये भी आपके सेकंड पेपर से आप इसको जोड़ सकते हैं, जहां पर हम लोग इंटरनेशनल रिलेशंस की बात करते हैं। अब जैसे कल का जो द हिंदू का आर्टिकल था, मैंने आपसे बोला था कि अब देखिए इंडिया बांग्लादेश के ऊपर ना कई दिनों तक आर्टिकल्स आते रहेंगे, तो कल भी मैंने इस पॉइंट पर चर्चा करी थी, तो कल का अगर वीडियो आपने नहीं देखा है तो आप देख लीजिएगा। इसमें वही चीजें रिपीट हुई हैं, जैसे तीस्ता रिवर की बात हो रही है, कुशियारा रिवर की बात हो रही है, तो उसके अलावा कुछ जो नई चीजें हैं वो मैं आपको बता देता हूं कि क्या चीजें यहां पर बोली गई हैं। तो यहां पर ना बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं वो आई हैं, तो उन्होंने बांग्लादेश के आर्थिक विकास को देखते हुए जो भारतीय कंपनियां हैं इनको निमंत्रण दिया है कि ये बांग्लादेश में आए और अपना जो उद्योग है वो वहां पर स्थापित करें। तो इसके लिए बांग्लादेश के अंदर दो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन बनाए जा रहे हैं, एक तो मंगोला में और दूसरा मीरासराई में, ठीक है, दोनों ही बांग्लादेश में हैं। तो यहां पर दो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन बनाए जाएंगे और भारतीय कंपनियों को यहां पर इनविटेशन दिया गया है कि आप यहां पर आके अपना एक ब्रांच जरूर ओपन करें। दूसरा, यहां पर बांग्लादेश की तरफ से जो सहयोग होता है, अब ये कोई सहयोग नया नहीं है, बहुत समय से बांग्लादेश भारत का सहयोग करता है। किन चीजों को लेके, जैसे बांग्लादेश से जो टेररिस्ट का एक खतरा बना रहता है भारत में प्रवेश करने का, तो बांग्लादेश ने यहां पर यह बताया है कि इन्होंने कई सारे जो टेररिस्ट ट्रेनिंग के कैंप थे उनको क्या करा है, खत्म करा है, जहां पर ये लोग ट्रेनिंग लेते थे। 20 से ज्यादा क्रिमिनल जो हैं वो इंडिया में क्राइम करके मान लीजिए छुप के बांग्लादेश भाग गए, तो इन क्रिमिनल्स को बांग्लादेश ने इंडिया को वापस करा है। यहां पर एक बात हो रही है इनलैंड कंटेनर डिपो के बारे में। इनलैंड कंटेनर डिपो क्या होता है, देखिए एक उदाहरण के तौर पर समझिए, ये कोई बंदरगाह है, ठीक है। अब यहां पर, अब ये तट के पास बंदरगाह होते हैं, ठीक है। अब यहां पर मान लीजिए बंदरगाह के पास इतना जगह नहीं होती है कि दुनिया भर के यहां पर कंटेनर जो है, कंटेनर का मतलब क्या होता है, जो बड़े बड़े से कंटेनर आपने देखे होंगे जिसमें सामान लद के जाता है, ठीक है। अब यहां पर क्या है, मान लीजिए कोई फैक्ट्री है एक्स, यहां पर इनके इनके बीच की दूरी है 100 किलोमीटर की। अब एक्स को अपना माल आयात या निर्यात जो भी कराना होता है तो इतनी दूर अपने माल को लेके जाना पड़ता है, क्योंकि यहां पर कंटेनर रखने की जो सुविधाएं हैं वो सीमित हैं। अब यहां पर क्या करा जाएगा ना, इन सब पोर्ट्स के पास इनलैंड कंटेनर डिपो खोले जाएंगे। ये डिपो होंगे जैसे कोल्ड स्टोरेज होता है ना, तो उसमें सब्जियां फल ये सब रख दिया जाता है ताकि सुरक्षित रहे, और दूसरा यहां से जब भी परिवहन इसको अनलोड या अपलोड करना है तो वो भी आसानी से हो जाए। तो पोर्ट के पास ही ऐसे बड़े-बड़े से इनलैंड कंटेनर डिपो खोले जाएंगे। तो एक्स कंपनी क्या करेगी, अपना माल यहीं पर रख देगी। अब यहां से पोर्ट की दूरी मान लीजिए 2 किलोमीटर, तो यहां से जाना बहुत आसान हो जाएगा। तो एक तो बंदरगाह के ऊपर बोझ कम होगा कंटेनर का, दूसरा एक्स का परिवहन जो भाड़ा है वो भी बचेगा। तो इस तरीके के जो इनलैंड कंटेनर डिपो हैं ये बांग्लादेश अपने बंदरगाह पे ओपन करेगा, जिससे जो भारतीयों का सामान आवागमन होता है, व्यापार होता है, वो और ज्यादा सुचारू रूप से और अच्छा हो जाएगा। तो इस चीज का भी यहां पर ध्यान रखा गया है। दूसरा, बांग्लादेश ने यहां पर भारत से कहा है कि जो खाद्यान्न की वस्तुएं होती हैं ना, स्पष्ट रूप से जो वहां का मंत्रिमंडल यहां पर आया था उसने भारत से डिमांड करी है कि जैसे चावल है, गेहूं, चीनी, प्याज, लहसुन, अदरक, तो ये जो खाद्यान्न वस्तुएं हैं ये इनकी डिमांड बांग्लादेश में ज्यादा है, उत्पादन इतना नहीं हो पा रहा है, तो इनको ये भारत से आशा करते हैं कि ये वस्तुएं भारत इनको मुहैया कराए।
दूसरा, इन्होंने भारत से यह भी एक समर्थन मांगा है कि भूटान हो गया, नेपाल हो गया। अब आपको पता है कि दोनों जगह भारत के द्वारा समर्थित जो बिजली संयंत्र हैं वो यहाँ पर चलते हैं, ठीक है। तो भूटान में भी प्लांट भारत की हेल्प से लगा है, नेपाल में भी लगा हुआ है। तो बांग्लादेश ये कहना चाहता है कि उसकी जो ऊर्जा की आवश्यकताएं हैं, विद्युत की आवश्यकताएं हैं, तो आप क्या करिए, आप भूटान से बात करिए, नेपाल से बात करिए, ताकि अगर वो उनके पास जो भी एक्सेस विद्युत होती है, जो भी अतिरिक्त ऊर्जा होती है, तो वो हमको दें। तो ये भी बांग्लादेश ने भारत से करा, आग्रह करा है कि आप क्या करिए, आप इस चीज में हमारा समर्थन करिए और भूटान और नेपाल से ये चीज बोलिए। एक यहां पर बहुत अच्छी बात यहां पर यह भी हुई है कि 1971 में आपको पता है कि बांग्लादेश जब आजाद हो रहा था तो उसमें भारत ने बहुत ज्यादा हेल्प करी थी बांग्लादेश की। तो भारतीय सैनिक जो वहां पर शहीद हुए थे, परिजनों को मुजीब स्कॉलरशिप दी गई। अब ठीक है, मुजीब जो छात्रवृत्ति हुई है वो 200 ऐसे जो परिवार के जन हैं उनको ये स्कॉलरशिप बांग्लादेश के द्वारा दी गई है। तो ये था इस पूरे आर्टिकल का सार। अब आज के द हिंदू में प्रारंभिक परीक्षा की दृष्टि से जो मैं विविध न्यूज लाता हूं उसमें इतनी इंपॉर्टेंट कोई भी घटना नहीं थी जिसको मैं यहां पे इंक्लूड करता, तो आज के सत्र में बस इतना ही रहेगा। अब देख लेते हैं मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्न को। तो बाहरी अंतरिक्ष किसी भी देश की रक्षा व्यवस्था की संभावित चौथी शाखा के रूप में उभर रहा है। बाह्य अंतरिक्ष भू राजनीति से जुड़े मुद्दों पर चर्चा करनी है। दूसरा प्रश्न है, कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व की अवधारणा हमारी संवैधानिक भावना में निहित सामाजिक न्याय के आदर्शों को कैसे बढ़ावा देती है, इसके बारे में भी आपको चर्चा करनी है। तो दोनों ही प्रश्न लिखने की प्रैक्टिस जरूर करिएगा। चलिए, आज मैं आपसे प्रश्न एक अंतर्राष्ट्रीय संबंध से पूछूंगा और दूसरा आज हम लोगों ने अंतरिक्ष के बारे में पढ़ा है तो अंतरिक्ष से भी मैं आपसे एक दूसरा प्रश्न पूछूंगा। सबसे पहला प्रश्न है मेरा, अब्राहिम अकॉर्ड क्या है, इसके बारे में बताइए। दूसरा, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में एक मिशन है, बहुत ही ज्यादा चर्चा में रहा है, आर्टेमिस वन मिशन, ठीक है। इस मिशन ये क्या है, किसका मिशन है, ये क्या काम करेगा, इसके बारे में बताइएगा। अब्राहिम अकॉर्ड क्या है और आर्टेमिस वन मिशन क्या है। चलिए अब इन्हीं दो प्रश्नों के साथ आज का सत्र समाप्त करते हैं। मैं आशा करता हूं आज का सत्र आपको अच्छा लगा होगा। चीजें जो मैंने आपको समझाने की कोशिश करी हैं वो आपको समझ में आ गई होंगी। मिलते हैं अगले द हिंदू के सत्र में। तब तक अपनी पढ़ाई करते रहिए, स्वस्थ रहिए, अपने माता-पिता का ध्यान रखिए। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।